दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे iifl finance से आप personal loan कैसे अप्लाई कर सकते हो। दरअसल दोस्तों iifl finance एक आरबीआई रजिस्टर्ड एनबीएफसी कंपनी है और इसमें चाहे आप सेल्फ पर्सन हो या सेल्फ एम्प्लॉय, दोनों कैटेगरी में पूरे पाँच लाख रुपए तक के लोन ले सकते हो। लेकिन कंडीशन सिर्फ इतनी है जो कि मैं पहले ही आपको क्लियर कर देता हूं कि आपका सिबिल स्कोर अच्छा होना चाहिए और पॉजिटिव में होना चाहिए, तो आपको यहाँ पर आसानी से लोन मिल जाती है। तो iifl finance से लोन कहाँ से अप्लाई करना है, कैसे अप्लाई करना है और उस लोन को कैसे अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करना है, उसकी कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में हमने बताई है। तो उम्मीद करते हैं कि आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेंगे। सो नमस्कार दोस्तों, Jaggu Gyan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो एक लाइक जरूर कर देना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे हमारे हर आने वाले इसी तरह के नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो चलो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सो दोस्तों iifl से लोन लेने के लिए सबसे पहले आपको इसकी वेबसाइट में आना है। इसकी वेबसाइट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पर क्लिक करके आप डायरेक्ट इसकी वेबसाइट में आ सकते हो। दोस्तों iifl gold loan, business loan और personal loan provide करती है। ये तीनों लोन दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर भी है gold loan, personal loan और बिजनेस लोन। लेकिन आज हम बात करेंगे personal loan के बारे में। तो यहाँ पर हम personal loan पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने personal loan के सारे इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। अब यहाँ पर दोस्तों इस पेज को हम नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर personal loan की जानकारी बताई हुई है कि इस कंपनी से आप पाँच हज़ार रुपये से लेकर पूरे पाँच लाख रुपए तक की लोन ले सकते हो, जिसमें बारह परसेंट से लेकर चौवालीस परसेंट तक इंटरेस्ट लगाया जाएगा। तीन महीने से बैतालीस महीने का टेन्योर मिलेगा। और यहाँ पर डॉक्यूमेंट भी बताया गया है कि आपको पैन कार्ड, आधार कार्ड और बैंक स्टेटमेंट देना होगा। और प्रोसेसिंग फीस की बात करें तो दो परसेंट से लेकर छः परसेंट तक प्रोसेसिंग फीस भी यहाँ पर देनी होगी और पाँच सौ रुपया कन्वेंस फीस भी लगाई जाएगी। उसके अलावा दोस्तों नीचे यहाँ पर एग्जाम्पल बताया है, तो एग्जाम्पल के तौर पे समझे तो अगर यहाँ से आप बीस हज़ार रुपये के लोन लेते हो जिसमें आपने छः महीने का टेन्योर रखा है और चौबीस परसेंट इंटरेस्ट पर यह लोन आपको मिलती है तो पाँच सौ नब्बे रुपया प्रोसेसिंग फीस लगाई जाएगी, जिसमें पाँच सौ रुपया प्रोसेसिंग फीस है और नब्बे रुपया जी एस टी है। बीस हज़ार रुपये के लोन में से उन्नीस हज़ार चार सौ दस रुपया अपने बैंक अकाउंट में आएंगे, तीन हज़ार पाँच सौ इकहत्तर रुपया हर मंथ ई एम आई पे करना होगा। तो यहाँ पर दोस्तों टोटल बताया गया है कि बीस हज़ार रुपये की लोन अगर यहाँ से आप लेते हो तो उन्नीस हज़ार चार सौ दस रुपया आपके बैंक अकाउंट में आएंगे और इक्कीस हज़ार चार सौ पच्चीस रुपया आपको टोटल रिपेमेंट करना होगा। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर आप एग्जाम्पल पे देख सकते हो। नीचे दोस्तों यहाँ पर ई एम आई कैलकुलेटर भी बताया है, जहाँ से आप अपने लोन का ई एम आई कैलकुलेट कर सकते हो। यहाँ पर आपको लोन अमाउंट सिलेक्ट करनी है और यहाँ पर आपको टेन्योर सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका ई एम आई आ जाएगा, इतना ई एम आई आपको हर मंथ पे करना होगा। नीचे आओगे तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर फिर से फीस एंड चार्ज बताया गया है कि बारह परसेंट से लेकर चौवालीस परसेंट तक इंटरेस्ट लगाया जाएगा, दो परसेंट से छः परसेंट तक प्रोसेसिंग फीस लगाई जाएगी और यहाँ पर दोस्तों दो परसेंट कंपाउंडेड मंथली लगाई जाती है, जिसमें कि अगर आप यहाँ पर ड्यू करते हो, टाइम पर रिपेमेंट नहीं करते हो तो आपके टोटल लोन अमाउंट की दो परसेंट फीस आपको देनी होगी।
उसके अलावा दोस्तों हम आगे बढ़े तो अब यहाँ पर दोस्तों हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो अगर आप एक सेलिड पर्सन हो तो आपकी उम्र तेईस ईयर से लेकर साठ ईयर के बीच होनी चाहिए। और अगर आप एक सेल्फ एम्प्लॉय हो तो आपका बिजनेस मिनिमम तीन ईयर से चालू होना चाहिए और इस केस में आपकी उम्र पच्चीस ईयर से लेकर पैंसठ ईयर के बीच होनी चाहिए। उसके अलावा आगे बढ़े तो यहाँ पर दोस्तों personal loan लेना सबसे ईजी है। यहाँ पर दोस्तों आपको अप्लाई बटन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको बेसिक डिटेल और केवाईसी डिटेल देनी है और अपने एलिजिबिलिटी चेक करनी है। अगर आप एलिजिबल हो गए तो आपको एक लोन की ऑफर मिल जाएगी। उसके बाद आपको लोन की ऑफर में से loan offer and tenure select करना है, केवाईसी डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और आपकी लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में पहुँच जाएगी। तो ऐसे सिंपल यहाँ पर दोस्तों आप लोन अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर दोस्तों डॉक्यूमेंट मैं आपको बता चुका हूँ, लेकिन फिर भी यहाँ पर बताया गया है कि आपको एक सेल्फी देनी होगी, पैन कार्ड, आधार कार्ड और छः से बारह महीने का बैंक स्टेटमेंट देना होगा अपने इनकम प्रूफ के तौर पर। तो सिंपल इतने डॉक्यूमेंट है, इसके आधार पर आपको यहाँ पर आसानी से लोन मिल जाती है। तो चलिए दोस्तों अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं कि यहाँ पर लोन अप्लाई किस तरीके से करना है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप लोन अप्लाई करना चाहते हो तो सबसे ऊपर वाले पेज में आ जाना है। तो यहाँ पर आपको एक फॉर्म दिखेगा जिसमें यहाँ पर आपको अपना फुल नेम एंटर करना है और यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। उसके बाद सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर अप्लाई आप चाहे सेलिड पर्सन हो या सेल्फ एम्प्लॉय, दोनों कैटेगरी में लोन अप्लाई कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर दोस्तों आपको एक बात का ख्याल रखना है कि आपका सिबिल स्कोर पहले ही अच्छा होना चाहिए। अगर आपका सिबिल स्कोर अच्छा होगा तो ही आपको यहाँ पर लोन की ऑफर वगैरह मिलेगी। उसके बाद ही आपको यहाँ पर बताना होगा कि आप सेलिड हो या सेल्फ एम्प्लॉय, और उसके बाद ही आपको केवाईसी डॉक्यूमेंट देना होगा। लेकिन पहले पैन कार्ड के आधार पर आपको यहाँ पर अपना सिबिल स्कोर चेक करना होगा। तो यहाँ पर हम अपना फुल नेम और मोबाइल नंबर एंटर करते हैं और नेक्स्ट पर क्लिक करके आपको मिलते हैं। तो नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। वो ओटीपी यहाँ पर हमें एंटर करना है और अप्लाई now पर क्लिक करना है। तो हमने यहाँ पर ओटीपी एंटर कर लिया है और अप्लाई now पर क्लिक किया है। जैसे अप्लाई now पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा और हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा, जिसमें दोस्तों यहाँ पर हमें पर्सनल इन्फॉर्मेशन देनी है। अब पर्सनल इन्फॉर्मेशन में यहाँ पर हमें अपना पैन कार्ड नंबर एंटर करना है और यहाँ पर हमारी ईमेल आईडी एंटर करनी है। उसके बाद सिंपली नेक्स्ट करना है। जैसे नेक्स्ट करेंगे तो हमारी पैन कार्ड की सारी डिटेल हमारे सामने शो कर दी जाएगी। इसे हमें कंफर्म करना है तो यहाँ पर इसे हमें देख लेना है। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन मिलेगा I confirm, तो सिंपल उस पर हमें क्लिक करना है। जैसे I confirm पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने दोस्तों फिर से मोबाइल नंबर वेरिफिकेशन के लिए आएगा। यहाँ पर हमारा मोबाइल नंबर रहेगा। यहाँ पर दोस्तों हमें सिर्फ इसे वेरीफाई करना है तो यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन वाले बॉक्स पर टिक करना है और सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। जैसे ही सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो फिर से हमारे मोबाइल नंबर पर एक सिक्स डिजिट का ओटीपी आएगा, वो यहाँ पर हमें एंटर करना है और नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट करेंगे तो हमारे दोस्तों यहाँ पर एलिजिबिलिटी चेक होगी और थोड़ी देर में हमें यहाँ पर बता दिया जाएगा कि हम यहाँ पर लोन लेने के लिए एलिजिबल है या नहीं है। अगर हम एलिजिबल है तो हमें कितनी लोन की ऑफर मिली है। तो आप हमारे केस में दोस्तों देख सकते हो हमारी लोन एप्लीकेशन यहाँ पर रिजेक्ट हो चुकी है। इसका कारण भी आपको मैं बता देता हूँ कि दोस्तों मैं बार बार वीडियो बनाने के लिए अलग अलग एप्लीकेशन में लोन अप्लाई करता रहता हूँ, तो मेरा सिबिल में दोस्तों बहुत सारी इंक्वायरी रहती है, तो इसी वजह से दोस्तों मेरा सिबिल स्कोर भी डाउन रहता है। तो इसी वजह से दोस्तों इस एप्लीकेशन ने मुझे रिजेक्ट कर दिया है और यहाँ पर इन्होंने बताया है कि आपकी प्रोफाइल हमारी प्रोफाइल से मैच नहीं हो रही है, इसी वजह से आप अभी लोन नहीं ले सकते। तो इसका रीज़न यही है कि मेरा सिबिल स्कोर ख़राब है, इसी वजह से दोस्तों हम अभी यहाँ से लोन नहीं ले सकते।
यहाँ पर दोस्तों हमें टाइम भी दिया है कि आप यहाँ पर साठ दिन के बाद फिर से अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पर दोस्तों मेरा कहने का मतलब है कि आपका सिबिल स्कोर ठीक ठाक होना चाहिए। अगर आपका सिबिल स्कोर अच्छा होगा तो ही आपको यहाँ पर लोन मिलेगी। उसके बाद ही दोस्तों आगे का स्टेप आपको फॉलो करना होगा। यहाँ पर पहले एलिजिबिलिटी चेक होती है, उसके बाद ही यहाँ पर पूछा जाता है आपका एम्प्लॉयमेंट टाइप, उसके बाद यहाँ पर आपको केवाईसी वगैरह करना होता है। तो यहाँ पर दोस्तों शुरुआत में दोस्तों पैन कार्ड के आधार पर हमारा सिबिल स्कोर चेक हो चुका है और हमें यहाँ पर रिजेक्शन मिल चुका है। तो अगर आपका यहाँ पर दोस्तों सिबिल स्कोर अच्छा होगा और पॉजिटिव में होगा तो यहाँ पर दोस्तों आपको जरूर ऑफर मिलेगी, क्योंकि ये iifl finance बहुत ही बड़ा लेंडिंग प्लेटफॉर्म है। और यहाँ पर दोस्तों एक कंपनी एक RBI registered NBFC approve company है, तो आप इस पर हंड्रेड परसेंट भरोसा भी कर सकते हो। तो मुझे तो दोस्तों यहाँ पर लोन नहीं मिली, आपको यहाँ पर लोन मिलते हैं तो वेल एंड गुड। यहाँ पर दोस्तों ये कोई प्रमोशन नहीं था, सिर्फ इन्फॉर्मेशन के लिए ये वीडियो बनाई गई है कि अगर आपको यहाँ पर लोन की ज़रूरत है तो आप iifl company की तरफ आ सकते हो, यहाँ पर आपको लोन मिल सकती है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर थोड़ी आगे बात करें तो यहाँ पर आपको iifl की एप्लीकेशन भी मिल जाएगी। आप चाहे तो यहाँ पर एप्लीकेशन से भी लोन अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर नीचे कस्टमर सपोर्ट भी मिल जाएगा। अगर इस एप्लीकेशन में कोई क्वेरी आए तो यहाँ से आप कस्टमर सपोर्ट भी ले सकते हो, जिसमें दोस्तों यहाँ पर आप कॉल से सपोर्ट ले सकते हो। यहाँ पर आप रिक्वेस्ट डाल के भी अपनी क्वेरी सोल्व कर सकते हो। अदरवाइज दोस्तों आप अपने नियर बाय ब्रांच में जाके भी अपनी रिक्वेस्ट सोल्व करवा सकते हो। यहाँ पर दोस्तों आप लोकेशन उस पर क्लिक करोगे तो आपके लोकेशन में iifl की जितनी भी ब्रांच होगी वो आ जाएगी। आप खुद ब्रांच में भी विजिट करके अपनी क्वेरी सोल्व कर सकते हो और वहाँ पर जाके भी आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो इस तरीके से दोस्तों iifl application काम करती है। तो आज के वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो like, share, comment and subscribe करना ना भूलें। तो चले दोस्तों मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।